हेलो एवरीवन, इस video में हम लोग एक और न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे जो कि Hydraulic Jump से रिलेटेड है। तो सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन कह रहा है sluice gate discharges water into a horizontal rectangular channel with a velocity of six metre per second. तो कह रहा है कि स्लुइस गेट है जिससे कि वाटर डिस्चार्ज हो रहा है हॉरिजॉन्टल रेक्टेंगुलर चैनल में, जिसका कि वेलोसिटी है सिक्स मीटर पर सेकेंड। तो यहाँ पे वेलोसिटी ऑफ फ्लो हमारा गिवन है six metre per second. Depth of flow is zero point four metre. तो यहाँ पे डेप्थ ऑफ फ्लो भी दे दिया है। ये सब क्या है, Hydraulic Jump के पहले का सेक्शन है, यानी फर्स्ट सेक्शन का है, इसलिए हम बी वन और डी वन से डिनोट कर रहे हैं। तो यहाँ पे डी वन भी दिया हुआ है zero point four. The width of the channel is eight metre. तो यहाँ पे विड्थ ऑफ the channel भी दे दिया है, एट मीटर दे दिया है। आगे पढ़ते हैं, determine whether a hydraulic jump will occur. तो यहाँ देखिए, इस क्वेश्चन में आपको पूछ रहा है कि आपको पहले बताना होगा कि यहाँ पे Hydraulic Jump हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो इसके पहले भी हम एक video में बात कर चुके हैं इससे रिलेटेड कि अगर आपको पूछता है कि Hydraulic Jump हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो आपको दो केसेस हैं जिससे आप ये बता सकते हैं। पहला तो है आपको क्या करना होगा, क्रिटिकल डेप्थ कैलकुलेट करना होगा। उसका फॉर्मूला होता है Q square by G to the power one by three. अगर क्रिटिकल डेप्थ जो है वो बड़ा होता है डी वन से, तो हम कह सकते हैं यहाँ पर Hydraulic Jump हो रहा है। तो ये एक केस है। दूसरा है कि आपको क्या निकालना होगा, फ्रॉड नंबर कैलकुलेट करना होगा, जिसका फॉर्मूला होता है V one by root G D one और डी वन। यहाँ पर आपको क्या निकालना होगा, ये वैल्यू जो है ग्रेटर देन वन आना चाहिए। अगर ये ग्रेटर देन वन आ रहा है, that means भी क्या कह सकते हैं, Hydraulic Jump यहाँ पे हो रहा था। उस video में जो प्रीवियस video हम लोग सॉल्व किए थे जहाँ पे इस टाइप का क्वेश्चन आया था और पूछ रहा था कि यहाँ पर Hydraulic Jump हो रहा है कि नहीं, वहाँ पर हम ऑलरेडी एक इस कंडीशन पे हम लोग इसको सॉल्व कर चुके हैं। तो यहाँ पर हम फ्रॉड नंबर के यूज़ करके कर सकते हैं। आप दोनों में से कोई भी एक केस लेके आप क्या कर सकते हैं, बता सकते हैं कि यहाँ पे Hydraulic Jump हो रहा है कि नहीं। लेकिन यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है कि अगर क्वेश्चन में पूछ रहा है कि Hydraulic Jump हो रहा है कि नहीं, तो आपको पहले ये बताना होगा कि Hydraulic Jump हो रहा है, तभी आप क्या कर सकते हैं डी टू यानी कि depth of hydraulic jump after the jump या loss of energy due to hydraulic jump या फिर डेप्थ ऑफ Hydraulic Jump, ये कुछ भी निकाल सकते हैं। और अगर क्वेश्चन में आपको कुछ नहीं पूछा है, सिंपली आपको केवल पूछ रहा है डेप्थ ऑफ Hydraulic Jump बताइए या लॉस ऑफ Hydraulic Jump बताइए, तो आप डायरेक्टली क्या कर सकते हैं, फार्मूला से आप क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं। वहाँ कोई भी ज़रूरत नहीं है आपको कि आप बताएं कि Hydraulic Jump हो रहा है या नहीं। तो चलिए आगे बात करते हैं हम लोग। If so, अगर ऐसा हो रहा है Hydraulic Jump, सपोज कि Hydraulic Jump हो रहा है, तो आपको क्या करना है कि आपको आ, उसके बाद आपको हाइट निकालना है और loss of energy per KG of water, loss of energy निकालना है। यहाँ पर एक और चीज़ पूछ रहा है, also determine the power loss in the hydraulic jump. तो पावर लॉस के बारे में हम लोग ज़्यादा बात नहीं किए हैं, एक छोटा सा फार्मूला है, इसी न्यूमेरिकल में हम उसके बारे में भी बात कर लेंगे और सॉल्व भी कर लेंगे। तो यहाँ तक तो हम लोग देख चुके थे कि गिवन क्या क्या दिया हुआ है, वेलोसिटी दिया हुआ है, डेप्थ दिया हुआ है बिफोर the hydraulic jump, एंड विड्थ दिया हुआ है। तो हम लोग हमेशा एक ही फार्मूला यूज करते थे डिस्चार्ज पर यूनिट विड्थ का। तो यहाँ से हम लोग पहले discharge per unit width calculate कर लेते हैं। तो यहाँ से डिस्चार्ज पर यूनिट विड्थ अगर कैलकुलेट करना चाहें तो वो क्या होता है, capital Q by B, capital Q by B. So capital Q को हम क्या लिख सकते हैं, डिस्चार्ज क्या होता है, velocity into area, area into velocity. So V one area को क्या लिख सकते हैं, रेक्टेंगुलर चैनल है तो हम क्या लिख सकते हैं, width into depth B D, यहाँ पे डी वन, तो यहाँ पे डी वन इंटू बी। तो यहाँ देखिए बी बी कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे डिस्चार्ज पर यूनिट विड्थ क्या आ जाएगा आपका, V one into D one. और यहाँ पे देखिए बी वन भी गिवन है, डी वन भी गिवन है, तो यहाँ से बी वन डी वन का वैल्यू पुट करने पर आपको discharge per unit width calculate हो जाता है। ठीक है, चलिए अब हमको चेक करना है कि यहाँ पर Hydraulic Jump हो रहा है कि नहीं। तो उसके लिए हम लोग सेकेंड केस में देख रहे हैं Froude number. So Froude number का फॉर्मूला क्या होता है, V one by root G D one. Value put कर देंगे, बी वन का पता है हमको six metre per second, D one पता है zero point four metre, G nine point eight one. तो यहाँ पर देखिए वैल्यू जो है थ्री पॉइंट जीरो टू नाइन, यानी ये क्या आ रहा है, ग्रेटर देन वन। तो यहाँ क्या होगा, Hydraulic Jump हो रहा है। तो यहाँ पर हमारा क्या हो रहा है, Hydraulic Jump हमारा हो रहा है। तो हम यहाँ पर आगे के लिए प्रोसीड कर सकते हैं। उसी को यहाँ पर लैंग्वेज में लिखा है, if Froude number is more than one the flow is shooting on upstream side. Shooting मतलब Hydraulic Jump हो रहा है। Shooting flow is unstable flow and it will convert into itself into the streaming flow by raising its height, hence hydraulic jump will occur. तो जैसा कि ये Hydraulic Jump का डिफिनीशन होता है कि अगर शूटिंग फ्लो क्या करता है, शूटिंग फ्लो जो है अगर स्ट्रीमिंग फ्लो में कन्वर्ट होता है तो वहाँ पर हम लोग कह सकते हैं कि Hydraulic Jump हुआ है। शूटिंग फ्लो में डेप्थ जो होता है वो सबसे कम होता है और वो धीरे धीरे बढ़ते हुए, हालांकि रैपिडली बढ़ते हुए कहाँ चला जाता है, स्ट्रीमिंग फ्लो में कन्वर्ट हो जाता है। तो यहाँ से हमारा क्लियर हो गया कि यहाँ पे Hydraulic Jump हो रहा है। तो यहाँ से बस फॉर्मूला अब यूज करना है। मान लेते हैं कि डेप्थ ऑफ Hydraulic Jump जो है, डेप्थ ऑफ Hydraulic Jump नहीं, ये है हमारा depth after the hydraulic jump जो है वो हो गया डी टू। तो डी टू का जो फार्मूला होता है, यहाँ पर देखिए फ्रॉड नंबर हम लोग कैलकुलेट किए थे, तो हम लोग जहाँ पे फार्मूला डिस्कस किए हैं वहाँ पे हम लोग इस फार्मूले का यूज कर सकते हैं। आप चाहें तो जो प्रीवियस हम लोग यूज किए थे वो भी फार्मूला क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। ये भी फार्मूला क्योंकि क्यू का वैल्यू आप कैलकुलेट कर सकें तो इससे भी आप क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन में जो है ये हमारा फ्रॉड नंबर वाला फार्मूला यूज किया है, तो आप वहाँ से भी फार्मूला यूज कर सकते हैं। फ्रॉड नंबर का है D two equals to D one by two D root bracket में root under one plus eight Froude number का स्क्वायर माइनस वन। तो यहाँ वैल्यू पुट करने पे हमारा कितना आ जाता है, one point five two five metre आ जाता है। तो हाइट ऑफ Hydraulic Jump बोलिए या डेप्थ ऑफ Hydraulic Jump बोलिए, क्या हो जाता है, D two minus D one. तो डी वन गिवन था, डी टू हम कैलकुलेट कर चुके हैं, सब्सट्रैक्ट कर दीजिए यहाँ से, तो ये आ जाता है हमारा डेप्थ ऑफ या फिर हाइट ऑफ Hydraulic Jump.
नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा है वो पूछा है loss of energy per KG of water in the given equation. तो loss of energy due to hydraulic jump जो होता है वो क्या होता है, D two minus D one का Q divided by four D one D two. Value put कर दीजिए, डी टू यहाँ से, सॉरी ये डी टू आपको पता है, D one given, D one जो है वो गिवन था जीरो पॉइंट फोर मीटर, यहाँ पे वैल्यू पुट कर देते हैं तो यहाँ से आ जाता है हमारा zero point five eight three five metre K G per K G of water, यहाँ से ये कैलकुलेट हो जाता है। एक और क्वेश्चन इसमें पूछा था power lost in kilowatt. तो पावर का फॉर्मूला होता है वो आप लोग ये फॉर्मूला याद रखिएगा, rho G Q H L by thousand, thousand से डिवाइड करने से ये किलो वाट में आ जाता है। तो rho G Q H L, rho क्या है, डेंसिटी है, जी क्या है, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, क्यू क्या है, डिस्चार्ज पर डिस्चार्ज है, और एच एल जो है हेड लॉस है। तो यहाँ से देखिए अगर आप लिखना चाहें तो रो, यहाँ से देखिए डेंसिटी जो है वो कितना होता है वाटर का, थाउजेंड हो जाता है, ठीक है। जी आपको पता है, जी कितना हो जाएगा, नाइन पॉइंट एट वन हो जाएगा। डिस्चार्ज हम लोग को नहीं पता है, तो डिस्चार्ज क्या होगा, एरिया इंटू वेलोसिटी, तो एरिया we one, और एरिया को और क्या लिख सकते हैं हम लोग, बी इंटू डी वन। तो यहाँ से आपका क्या निकल जाएगा, डिस्चार्ज। तो यहाँ पर देखिए क्यू इक्वल टू क्या लिख दिया, भी इंटू एरिया, और B one into D one into B, यहाँ से six into zero point four into eight, तो यहाँ से ये निकाल दिया यहाँ पर डिस्चार्ज। तो यहाँ से डिस्चार्ज यहाँ पर पी का वैल्यू पुट कर दिया, density thousand, nine point eight one G हो गया, डिस्चार्ज नाइनटीन पॉइंट टू, और हेड लॉस जो है ये आया था zero point five eight three five divided by thousand, तो यहाँ आपका क्या आ गया one zero nine point nine kilo watt answer आ गया। तो होपफुली आपको समझ में आया होगा। अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.